हेलो गाइज, हम लोग के स्मार्टफोन में एक स्पेसिफिकेशन या फिर एक फीचर्स का सपोर्ट देखने को मिलता है जिसका नाम है Carrier aggregation. यहाँ तक कि जब आप यूट्यूबर को देखते होगे तो वो स्मार्टफोन का रिव्यू करते हैं तो उसमें पर्टिकुलर वो बताते हैं कि किस स्मार्टफोन में Carrier aggregation का सपोर्ट है या फिर नहीं है। तो आखिर ये Carrier aggregation नामक चीज है क्या? अगर हमारे स्मार्टफोन में ये सपोर्ट करता है तो इससे क्या हमें प्रॉफिट मिलेगा, मतलब क्या हम चमत्कारियां उत्पन्न कर लेंगे, या फिर नहीं मिलता है तो क्या फर्क पड़ता है। और अगर हमारे स्मार्टफोन में है कि नहीं है ये हम कैसे पता कर लें कि है भी कि नहीं है, पता नहीं ऐसे ही स्मार्टफोन यूज किए जा रहे हैं, कुछ पता ही नहीं Carrier aggregation होता क्या है और इससे रिलेटेड कैसे वर्क करता है, अगर Carrier aggregation है तो कौन सा टाइप का है, उससे और भी क्या चीज़ें होती है, मतलब सारी चीज़ें आज इस video में आपको Carrier aggregation से रिलेटेड देखने को मिलेगा। तो अगर आप एक नया स्मार्टफोन खरीदने जा रहे हो, Carrier aggregation से रिलेटेड पूरी नॉलेज लेना चाहते हो तो आप इस video को पूरा अंत तक देख सकते हो। लेकिन उसके पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए, जिसका नया वीडियो नोटिफिकेशन मिलता रहता है। अब चलिए video को शुरू कर लेते हैं। तो Carrier aggregation, तो सबसे पहले बात करते हैं कि Carrier aggregation होता क्या है। तो ये आप समझ सकते हो जो कि आज नॉर्मल सब लोग 4G use करते हैं, ठीक। तो ये 4G का ट्विक वर्जन है। अब आप कह रहे हो ट्विक वर्जन है, इसका मतलब कुछ अच्छा ही होगा, तो हाँ दोस्तों ये काफ़ी अच्छा होता है 4G से। तो मतलब अगर एक स्मार्टफोन में 4G मिलता है, मतलब बिना Carrier aggregation, एक स्मार्टफोन में Carrier aggregation का सपोर्ट मिलता है, तो कनेक्टिविटी स्पीड में जैसे डाउनलोडिंग अपलोडिंग में दुगने तक की स्पीड का आपको अंतर देखने को मिल सकता है। ये आपके सिचुएशन पर निर्भर करता है कि आप कौन कब यूज कर रहे हो, किस टावर से कनेक्टेड हो, कहाँ पर बैठे हो। लेकिन हाँ, अगर कनेक्टिविटी या डाउनलोडिंग अपलोडिंग में काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलता है अगर आपके स्मार्टफोन में Carrier aggregation का सपोर्ट है तब। लेकिन हम पता कैसे करें कि हमारे स्मार्टफोन में Carrier aggregation है कि नहीं, स्पीड मिल रही है, मिल रही है, नहीं मिल रही, नहीं मिल रही, लेकिन पता तो चले कि हमारे स्मार्टफोन में Carrier aggregation की सहायता से स्पीड आ रही है। तो देखिए, आपके स्मार्टफोन में जहाँ की बैटरी का इंडिकेटर होता होगा वहाँ आप देखते होंगे कि बैटरी का इंडिकेटर के बगल में टावर या फिर 4G या LTE लिख कर आता होगा। तो अगर आपके स्मार्टफोन में 4G plus या LTE plus या LTE मतलब एडवांस कुछ इस तरीके का लिख के आ रहा तो आप समझ जाइए कि आपका स्मार्टफोन Carrier aggregation को सपोर्ट कर रहा। लेकिन अगर आपके स्मार्टफोन में LTE लिख कर आ रहा है, 4G लिख कर आ रहा, प्लस नहीं लिख के आ रहा, तो ये जरूरी नहीं है कि आपका स्मार्टफोन Carrier aggregation को सपोर्ट नहीं कर रहा, कर सकता, नहीं भी कर सकता। वो क्यों नहीं कर सकता या कर सकता, उसके लिए चार स्टेप फुलफिल करनी पड़ती है, मतलब ये चार चीजें जरूरी होती है Carrier aggregation को सपोर्ट करने के लिए। तो वो क्या है वो देख लेते हैं। पहला स्टेप तो यही है कि आपके स्मार्टफोन में जो भी प्रोसेसर है, चाहे स्नैपड्रैगन का हो चाहे मीडियाटेक का, वो Carrier aggregation फीचर्स को सपोर्ट करना चाहिए, और जो कि लगभग आजकल के सारे प्रोसेसर सपोर्ट करते हैं, क्योंकि दो हज़ार पंद्रह में ही आया था, अब तक सारे प्रोसेसर में ये सपोर्ट आने लगे हैं। तो इसके बारे में तो आपको कुछ सोचना ही नहीं, आपके स्मार्टफोन के प्रोसेसर सपोर्ट करता। दूसरा स्टेप क्या है, आखिरकार सारे प्रॉब्लम यही देखने को मिलता, आपके प्रोसेसर में सपोर्ट मिल गया, लेकिन जब कंपनी प्रोसेसर खरीद के अपने स्मार्टफोन में घुसेड़ती है तो वहां पता नहीं उनको क्या खुजली होने लगती है उस समय कि वहां पर उनका फीचर्स डिसेबल कर देती है। मतलब प्रोसेसर में बहुत सारे फीचर्स होते हैं, आप देखते हो स्मार्टफोन में प्रोसेसर मिलता है ये फीचर, और भी बहुत ज्यादा प्रोसेसर होते हैं, लेकिन बहुत सारे प्रोसेसर को दबा दिया जाता है। उसी में एक Carrier aggregation है, उसको भी दबा दिया जाता है, मतलब उसको डिसेबल कर दिया जाता है, तो आपके स्मार्टफोन में Carrier Aggregation नहीं देखने को मिलेगा। तो अगर आपके स्मार्टफोन में ये दो चीजें देखने को मिलता है, इसका मतलब आपका स्मार्टफोन रेडी है Carrier Aggregation को यूज करने के लिए। लेकिन सेकेंडरी चीजें जो आ जाती है तीसरा स्टेप में कि आप जहां भी हो आप किसी न किसी टावर से तो कनेक्टेड होगे, तो उस टावर में पर्टिकुलर Carrier Aggregation का सपोर्ट करता है, अगर नहीं करता तो नहीं दिखाएगा। आप कहीं और जाओगे और किसी और टावर से कनेक्ट होगे तो वहां अगर वो टावर Carrier Aggregation को सपोर्ट करता है तो फिर फोर जी प्लस देखने को मिल जाएगा। तो ये सेकेंडरी है आपका, तो वो दो चीजें होगा तो Carrier Aggregation आपके स्मार्टफोन में तो है ही, लेकिन ये सेकेंडरी है कि आपका टावर से कनेक्टेड हो उसमें भी Carrier Aggregation होना चाहिए। और चौथी चीजें क्या है कि मतलब चौथा स्टेप कि आपका Carrier Aggregation support करने के लिए आपका सब चीज सही है, लेकिन आप जो सिम यूज कर रहे हो, जो भी इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर का सिम यूज कर रहे हो, वो भी सपोर्ट करना चाहिए Carrier Aggregation का, तब जाकर आप Carrier Aggregation का एक पर्टिकुलर यूज कर सकते हो। ऐसे तो शुरू का जो दो थे वही होगा तो आपका स्मार्टफोन रेडी है Carrier Aggregation को यूज करने के लिए। तो लास्ट के दो है वो चॉइस है कि आप यहाँ हो तो उस टावर से कनेक्ट हो तो नहीं मिल रहा, वहां जाओगे तो उस, या फिर ये सिम यूज कर रहे हो तो नहीं मिलेगा, वो सिम यूज करोगे तो मिलेगा। तो लगभग सारे सिम यूज करोगे तो मिलेंगे ही। अब भले कोई नई कंपनी आ जाए, अभी नई हो तो वो Carrier Aggregation का सपोर्ट दे रहा है कि नहीं दे रहा, वो देखने वाली बात है। लेकिन हाँ, सबसे पहले प्रोसेसर में सपोर्ट है कि नहीं, या फिर आपका जो प्रोसेसर यूज हो रहा है, जो कंपनी यूज कर रही है वो इनेबल करके दी है कि नहीं, ये दो चीजें मेन होती है, ये देखना पड़ता है, तो आपके स्मार्टफोन में Carrier Aggregation देखने को मिल सकता है। लेकिन आपने तो देख लिया कि फोर जी प्लस लिखा हुआ है तो Carrier Aggregation है, और नहीं लिखा है तो भी हो सकता है, क्योंकि ये सारे फुल मतलब स्टेप देखना पड़ता है। तो एक ऐप है, उसके उसकी सहायता से आप देख सकते हो कि फोर जी प्लस नहीं दिख कर आ रहा तो भी आप जाकर देख सकते हो कि आपके स्मार्टफोन में Carrier Aggregation है कि नहीं। तो वीडियो के आपको अंत में बताएंगे। अब इसके बारे में कुछ बेसिक चीजें बात करते हैं कि काम कैसे करता है। जैसे कि मैंने वीडियो के शुरू में ही बताया कि लगभग जो बिना Carrier Aggregation का होता है, Carrier Aggregation का होता है, दुगना स्पीड की अंतर होती है लगभग, और कम भी हो सकती है, ज्यादा भी हो सकती है। लेकिन आखिरकार ये कैसे होती है, देखिए आपका अगर स्मार्टफोन में Carrier Aggregation का सपोर्ट नहीं है तो आप जिस भी टावर से कनेक्टेड होगे ना तो वो वन वे होगा, मतलब एक रास्ता होगा। आप जो भी स्मार्टफोन में मोडेम होगा और टावर में तो बहुत सारे मोडेम होंगे, तो आपका स्मार्टफोन में एक मोडेम है, मतलब एक रास्ता से कनेक्ट हो जाएगा और उसी से डाउनलोडिंग, अपलोडिंग, बातचीत जो भी करोगे, जो भी कनेक्टिविटी होगी, सारी चीजें वो उसी रास्ता से होगी। तो आप जानते हो कि एक रास्ता में दिक्कतें होती है यार, एक रास्ता में क्या आया तो मतलब बहुत दिक्कतें होती है, तो आपकी इंटरनेट स्पीड कम हो जाती है। लेकिन वही अगर बात करें कि आपके स्मार्टफोन में Carrier Aggregation का सपोर्ट है तो आपके स्मार्टफोन में मल्टीपल बैंड होते हैं, मतलब अलग-अलग फ्रीक्वेंसी रेंज के बैंड लगे होते हैं। तो इसको जो अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के बैंड होते हैं, मतलब दो तीन चार इस तरीके से, तो इन सारे का जो पर्टिकुलर जो अरेंजमेंट होता है इनको बोलते हैं componentcarrier. तो इस तरीके से होते हैं। तो अगर आपके मोबाइल में दो बैंड है तो टू सी ए बोल सकते हो, componentcarrier थ्री है तो three C A, four five six इस तरीके से होते हैं। तो अगर इस तरीके से होगा मल्टीपल बैंड का सपोर्ट आपके स्मार्टफोन में, तो मान कर चलिए फाइव सी ए का है तो पांच रास्ता अपना लेगा, मतलब पांच रास्ते से डाउनलोडिंग अपलोडिंग, एक ही चीज आप डाउनलोड कर रहे हो सॉन्ग, पहले एक रास्ते से हो रहा था, पांच रास्ते था, मतलब बहुत अच्छे से मतलब आपका स्मार्टफोन में मतलब गाना डाउनलोड किया होगा नाचते हुए आएगी पांचों रास्ते से। तो इस तरीके से स्पीड आपकी बढ़ जाती है। वहीं एग्जांपल ले लें जियो का, तो जियो कौन कौन सा सपोर्ट करता है बैंड 850 मेगाहर्ट्ज या फिर 1800 मेगाहर्ट्ज या 2300 मेगाहर्ट्ज। तो अब तो कहोगे अब जियो में तो फाइव सी ए का सपोर्ट मिलेगा नहीं, मतलब फाइव बैंड, अगर हमारे स्मार्टफोन में फाइव बैंड है और जियो का टावर है तो थ्री बैंड मिल रहा है तो हम थ्री रास्ता अपना पाएंगे। तो नहीं दोस्तों, ये तीन बैंड सपोर्ट करता है जियो, लेकिन वो ये भी तो कर सकता है अगर आपके स्मार्टफोन में पांच बैंड दिया हुआ है तो 850 के दो हैं, 1800 के दो हैं और एक 2300 का है, तो पांच बैंड हो गए, तो सेम बैंड के भी देखने को मिल सकता हूँ। और ये जो बैंड होते हैं इसका भी काम करने का अलग अलग तरीका होता है। मानकर चलो आपके में दो बैंड है तो एक नॉर्मल वे में भी काम कर सकता है या फिर उसको किसी और तरीके से यूज कर सकता है। तो मतलब Carrier aggregation के भी बहुत सारे टाइप होते हैं जिसमें भी स्पीड का आपको थोड़ा बहुत उतार चढ़ाव देखने को मिल सकता है। तो अब बात करते हैं कि Carrier aggregation तो आपने सिंपल सा चेक कर लिया फोर जी प्लस है, लेकिन नहीं लिखा हुआ है या फिर हमें यह पता करना है कि हमारे स्मार्टफोन में कितने बैंड है, तो उसको पता करने के लिए एक ऐप है, ऐप का नाम है Net monster. जब आप इसको ओपन करोगे तो जब आप इसको परमिशन दे दोगे तो यहाँ पर सबसे ऊपर ही देखने को मिलेगा कि जियो फोर जी एल टी जो भी लिखा उसके बाद फ्रीक्वेंसी दिया हुआ रहेगा कि आपका स्मार्टफोन किस पर्टिकुलर फ्रीक्वेंसी रेंज से आपके टावर से कनेक्टेड है या फिर आपके स्मार्टफोन कितने फ्रीक्वेंसी या कितने बैंड को सपोर्ट करता है, वो वहां पर देखने को मिल जाएगा। अगर 1800 है तो 1800 मेगाहर्ट्ज पे वो चल रहा है, 850 है तो 850, इस तरीके से। लेकिन हमने एक नोटिस किया, जैसे कि हमारा स्मार्टफोन है Redmi Note 6 Pro, तो इसमें कभी-कभी 850 मेगाहर्ट्ज से कनेक्टेड होता है, कभी 1800। तो ये आपके स्मार्टफोन में मल्टीपल बैंड हो सकते हैं, लेकिन एक साथ हमें लगता है एक ही कनेक्ट होता है टावर से। तो मतलब आप बातचीत कर रहे हो तो कम मेगाहर्ट्ज पे काम करता है और नेट चला रहे हो तो ज़्यादा मेगाहर्ट्ज पे, क्योंकि कम मेगाहर्ट्ज की जानते हो उसकी वेवलेंथ ज़्यादा होती है तो ज़्यादा दूरी तक तय कर पाती है, और इंटरनेट स्पीड चलाते हो तो उसमें स्पीड ज़्यादा चाहिए तो आपको कम मतलब ज़्यादा मेगाहर्ट्ज की जरूरत होती है, तो ज़्यादा मेगाहर्ट्ज कम दूरी तक जा पाती है क्योंकि उसकी वेवलेंथ कम होती है। तो ठीक है, इंटरनेट स्पीड करोगे तो ज़्यादा मेगाहर्ट्ज पे वो स्विच हो जाता है, या फिर इंटरनेट स्पीड नहीं यूज कर रहे हो, मतलब इंटरनेट यूज नहीं कर रहे हो, आप बातचीत कर रहे हो तो कम मेगाहर्ट्ज पर यूज करता है। लेकिन एक बार में अगर आपके Carrier aggregation support नहीं है तो एक बार में एक ही रास्ता का यूज करेगा, चाहे वो 850 हो या 1800 हो या तेईस सौ। ये मैं जियो का एग्जांपल ले रहा हूँ क्योंकि जियो ही तीनों फ्रीक्वेंसी को सपोर्ट करता है। लेकिन अगर आपका स्मार्टफोन मल्टीपल बैंड को सपोर्ट करता है तो वो सारे ऊपर देखने को मिलेगा। मानकर चलो आपके स्मार्टफोन में चार बैंड है तो 850, 2300, 2300 और 1800 इस तरीके से देखने को मिल सकता है। वो फिर जितने भी बैंड देखने को मिलेगा वो देखने को मिल सकता है। तो ये Carrier aggregation से रिलेटेड पूरी नॉलेज हो गई। तब अगली बार आप जब स्मार्टफोन खरीदे जाइएगा तो आप देखिएगा कि आपके स्मार्टफोन में Carrier aggregation देखने को मिलता है कि नहीं मिलता। उसमें भी वैरायटी की टू सी ए मतलब दो componentcarrier, मतलब दो बैंड मिल रहे हैं कि थ्री बैंड मिल रहे हैं कि चार बैंड मिल रहे हैं, जितने ज़्यादा बैंड मिलेंगे उतने अच्छा आपको मिलेगा, मतलब इंटरनेट स्पीड ज़्यादा अच्छी मिलेगी। तो आपको video कैसा लगा आप हमें नीचे comment करके बता सकते हैं। अगर video आपको अच्छा लगा तो video को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिएगा। और कोई भी प्रॉब्लम हो तो नीचे comment बॉक्स खोली है, वहां पर comment कर सकते हैं। इंस्टाग्राम का भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाती है, तो अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं इंस्टाग्राम पे तो इंस्टाग्राम पे भी आ सकते हो। तो इस video में इतना ही, मिलते हैं अगले video में, तब तक के लिए जय हिंद, गुड बाय।